हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल जीनत गार्डनिंग और टेरिस देखिए आज ही अरिका पाम के बारे में बात करेंगे आप से प्लांट देखे कितना बीटिफुल इसको मैंने शिक्स मन्त अगो ग्रो किया था बिल्कुल बेबी प्लांट था यह मैं नर्सरी से बिल्क 50% अनृटी पर्शन कमपोजट और 30% कमपोजड और 30% सब्सक्राइब यह द्युक्त फार्टी वीर्ग और 30% कोपीटी वो मिला लिजिया आप घंव 1950 अच्छी पोरस मिट्टी बनाके यह ऐख उसमें इसको लगाएंगे तो यह बहुत ही अच्छी से च्छे अनंश चीफ प्लांट है और गुड लुकिंग प्लांट है यह आप इसको इंडोर में रखेंगे यह इंडोर में बहुत ही बहुत सुरत लगता है और यह एयर प्लांट है और हैवी अक्सीजन प्रवाइड करता है तो आप इसको अपने इंडोर रखेंगे जब विंडो के पास एक अगर आप इसको फुल सलन लाइट के तो इसके जो टिप पतियों की यह ब्राउन होने लगेंगे यह इसलिये वे जो जो चार घंटे की दूप अगर इसको सुबा यह शाम की मिल जाए तो उससे तो यह अच्छा चलेगा लेकिन फुल सनलाइट में यह नहीं गरोग कर पाएगा ना चाया में अच्छा गरोग रहेगा तो यह इसको आप अच्छी जहां लाइट हो यह लो लाइट हो वहाँ पे आपके जो इंडूर में जो लोकेशन हो ऐसे वहाँ पे इसको रखिए पानी किसकी रेकार्मेंट बस म कि मिट्टी उपर की एक लेयर सुखियो तब इसको पानी डाल गाएगा हफते में दो तीन दिन भी पानी डाल देंगे तो यह अच्छा गरोग देगा और इसको और इसको और इसकी दो वराइटी आती है एक दॉअ फॉराइटी और एक टॉल वराइटी यह मेरे दो प्लान भी कहते हैं और आप इसको अपने गार्डन में आड़ करिए और तेकि आज आप काफी दिनों के बाद वीडियो बना रहे हैं क्योंकि जो महौल चल रहा था कोरोना का उसके वज़े से कितना खौफ का महौल था बल्कुल और आप लोग लोग डाउन का टाइम चल रहा है मास जरूर से लगाईए और अपनों अपना और अपनों का ख्याल रखिए और आपको मेरा प्लान कैसा लगा बताईएगा कमेंट करिए शेयर करिए सी यू इन दा नेक्स वीडियो थांक यू बाए